सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में इसको Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है Indian Infotech and software limited. Company के नेम से आपको लगेगा कि ये जो कंपनी है सॉफ्टवेयर और जो ना अभी इसके सर्विस प्रोवाइड करवा रही है, बट ऐसा पहले था। अब जो ये कंपनी है वो आप देखोगे फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट सेक्टर में आ चुकी है। तो यहाँ से देखो भाई, इस शेयर के अंदर आपको नॉन स्टॉप फॉलिंग दिखाई दे रहा है, नॉन स्टॉप स्टॉक टूट रहा है। आपने देखा होगा पीछे स्टॉक में कितने बड़ी करेक्शन आई, बट आपने देखा होगा ये भी कि पीछे कुछ टाइम पहले स्टॉक में तेजी बनी थी, एक रुपये छब्बीस पैसे समथिंग इसका जो है बाउंड वीक लो था, वहाँ से स्टॉक में तेजी बनी और स्टॉक ने एक रुपये पैंसठ पैसे, एक रुपये साठ पैसे के भाव तक ऊपर में काफ़ी शानदार रिटर्न निकाल कर दिए थे। कुछ टाइम पहले की बात है ये, मार्च मंथ के अंदर के ही। तो यहाँ पर जो वो तेजी बनी थी वो पब्लिक को अट्रैक्ट करने के लिए ऑपरेटर्स गेम वहाँ पर चला। और इस शेयर को लेकर काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहे हैं कि क्या ये शेयर इन फ्यूचर में चलेगा या फिर जो ना और ज़्यादा टूटने वाला है, हमें कब स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो आपके बहुत सारे सवाल है। अगर ये स्टॉक ऐसे ही नॉन स्टॉप टूटता रहेगा तो कहाँ तक गिर सकता है, तो आपको डिटेल में बताएंगे। यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक जो ना आप देखोगे प्रीवियस सेशन में भी साढ़े तीन परसेंट टूटा, ठीक। और जो वॉल्यूम लगी थी आप देखोगे B S C listed company two point one million यानी ट्वेंटी वन लाख के आसपास वॉल्यूम लगते नजर आई थी। इसका बाउंड वीक हाई आप देखोगे लगभग पाँच रुपये के आसपास है। वहां से स्टॉक आपको लगभग seventy two point four one percent एक बिग फॉल पर दिखाई दे रहा है। बहत्तर परसेंट की गिरावट बहुत बड़ी गिरावट होती है। वहीं आप देखोगे एक साल में लगभग अड़सठ परसेंट की नेगेटिव रिटर्न स्टॉक ने दिखाए हैं। वहीं मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देखोगे भी एक सौ छत्तीस करोड़ का है। तो कुल मिलाकर आप देखोगे भी इसके अंदर जो माहौल बना हुआ है वो स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का नहीं है, ठीक है। ध्यान से सुनिए, इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का टाइम बिल्कुल भी नहीं है। फ्यूचर बिल्कुल ख़राब है कंपनी का। आपको डिटेल में बताएंगे हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं भाई, इसके पीछे कुछ ना कुछ तो रीजन है, तभी आपको बोल रहा हूँ कि फ्यूचर में स्टॉक आपको जो ना अभी बेहतर रिटर्न निकाल कर नहीं दे सकता, बट ऑपरेटर गेम स्टॉक के अंदर जरूर चलेगा। स्टॉक जो ना बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट तक भी भाग सकते हैं। वो भागेगा क्यों? क्योंकि ऑपरेटर गेम की वजह से। एक्चुअल में स्टॉक के अंदर जो तेजी बनने वाली है वो नहीं बनेगी, स्टॉक यहाँ से और ज़्यादा टूटेगा। चलिए आपको इसके पीछे का कारण बताता हूँ, आखिरकार ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे भाई इस लेवल के ऊपर ये तेजी बनी थी। आपको यहाँ पर आप देखोगे कितनी शानदार स्टॉक ने तेजी दिखाई थी। ये लगभग आप देखोगे जो बात है वो एक रुपये छब्बीस पैसे का स्टॉक ने लो लगाया था छः मार्च को। वहाँ से स्टॉक में तेजी बनना स्टार्ट हुई और ऊपर में स्टॉक ने एक पैंसठ के जो लेवल है वो टच किए थे। छः मार्च से दस मार्च के बीच में तेजी बनी। उसके बाद स्टॉक के अंदर फिर से वही कारण टूटना, ठीक है, फिर से टूटना स्टार्ट किया। यहाँ पर तेजी बनी, उसके बाद स्टॉक ने टूटना स्टार्ट किया। अब यहाँ पर आप देखोगे ये तेजी बनी है, अब स्टॉक फिर से टूटना स्टार्ट करेगा। तो ये जो गिरावट हो रही है इन सबके पीछे आपको रीजन बता देते हैं। ऐसा नहीं कि कंपनी के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रही है। प्रीवियस तीन क्वार्टर में आप देखोगे सेम रिवेन्यू जनरेट किया है। रिवेन्यू के साथ साथ आप देखोगे प्रॉफिट भी हमें जो है अभी अच्छा खासा होते हुए नजर आया। थोड़ी बहुत आप देखोगे प्रॉफिट में डिक्लाइन जरूर हुआ है, बट प्रॉफिट तो हुआ ना कंपनी को, लेकिन उसका वो इफेक्ट स्टॉक के ऊपर आते नजर नहीं आया है जो आना चाहिए था भाई। यहाँ पर आप देखोगे R S I M F I के लेवल्स दोनों के दोनों आप देखोगे भी आर एस आई 41 पर है जो कि एवरेज मानी जाती है, और R S M F I भी 62 के आसपास ये भी एवरेज ही मानी जाती है भाई। वहीं आप देखोगे रिटर्न्स बिल्कुल नेगेटिव रिटर्न दिखाई दे रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हो अभी छः महीने का देखो, तीन महीने का, वन मंथ का, एक साल का आप देखोगे सभी नेगेटिव। जो मेन चीज़ है वो यहाँ पर आप देखोगे कंपनी के प्रमोटर, कंपनी के जो प्रमोटर्स है वो अपना जो स्टेक है वो हमें सेल करते हुए नज़र आ रहे हैं। हर क्वार्टर में आप देखोगे अपना जो स्टेक है वो यहाँ से निकाल रहे हैं। Dhanvarsha advisory service private limited, ये जो प्रमोटर है कंपनी के, नॉन स्टॉप अपना जो स्टेक है वो सेल कर रहे हैं। चलिए आपको दिखाते हैं भाई कितना इनके द्वारा माल सेल किया है। जैसा कि आप देखोगे दिसंबर क्वार्टर में क्या हुआ था, दिसंबर क्वार्टर में भी आप देखोगे साढ़े सोलह परसेंट से होल्डिंग जो डिक्रीज करके चौदह परसेंट के आसपास लेकर आए, तो काफ़ी बड़ा स्टेक सेल किया था। और अब भी आप देखोगे प्रमोटर्स के द्वारा नॉन स्टॉप इनसाइडर ट्रेडिंग की जा रही है। चौदह मार्च को आप देखोगे भी तीन लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ पच्चीस शेयर जो है इन्होंने निकाले और इनका जो स्टेक रह चुका है 5.75% रह चुका है, जबकि दिसंबर क्वार्टर में सात परसेंट के तकरीबन था, तो दो परसेंट स्टेक इन्होंने ही सेल कर दिया है। ठीक है, ये मार्च क्वार्टर की बात है। यहाँ पर आप देख सकते हो धनवर्षा प्रमोटर जो है कंपनी के वो नॉन स्टॉप अपना जो स्टेक है वो सेल कर रहे हैं भाई। ठीक है, कितना माल इनके द्वारा जो है निकाल दिया गया है मार्च के अंदर, आपने देखा होगा भाई दो मार्च तीन मार्च लगातार। तो ये कारण है सबसे बड़ा स्टॉक में आने वाले टाइम में करेक्शन का। तो स्टॉक यहाँ से और ज़्यादा टूटेगा। अगर आप लोग लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं तो अपने दिमाग से ख्याल निकाल दो, क्योंकि भाई कंपनी के जो मालिक हैं, प्रमोटर्स हैं, वो ही कंपनी से बाहर निकल रहे हैं, तो हम यहाँ पर क्या पैसा बना लेंगे। हाँ, ऑपरेटर गेम जब जब चलेगा स्टॉक जो ना आपको दस पंद्रह बीस परसेंट भागते हुए नजर आएगा भाई, ये भी मैं बोल देता हूँ, क्योंकि ऑपरेटर जो ना वहाँ पर खतरनाक गेम खेलते हैं। बाय जो अभी आप देखोगे बाइंग क्रिएट करके, हैवी वॉल्यूम क्रिएट करके स्टॉक को जो ना एकदम से पंप कर देंगे, दस परसेंट बीस परसेंट ऐसे भगाएंगे, तो वहाँ पर वो ऑपरेटर गेम होगा। अगर उस ऑपरेटर गेम में आपको जो अभी मौका मिल जाता है कि नीचे के लेवल से एक लेवल आपको चूज करना पड़ेगा, वहां से स्टॉक को उठाने का अगर मौका मिले तो वहां से उठाइए। फंडामेंटली आपको बोल देता हूं कंपनी का जो फंडामेंटल्स है वो बिल्कुल ख़राब है, तो लॉन्ग टर्म व्यू से अगर आप लोग सोच रहे हो स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करा तो अपने दिमाग से ख्याल निकाल दीजिए, बिल्कुल ख़राब स्टॉक है। जी हाँ, indian infotech बिल्कुल ख़राब हो चुका है। करंट प्राइस पर अगर आपने एक हैवी लेवल से स्टॉक को उठा रखा है तो स्विंग ट्रेड करके जो है इससे अपना लॉस रिकवर कर सकते हो। एज ए लॉन्ग टाइम के हिसाब से अगर आप बैठे हुए हो तो आपका जो डिसीजन है वो बिल्कुल गलत है। ठीक है, आगे आपकी मर्जी अभी आप क्या करना चाहो, मैंने जो इसके ऊपर बताना था वो आपको बता दिया है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.